पिछले वीडियो में हमने सीखा STOPLOSS और Trigger Price किस तरह लगाना है जब आपने बाय कर रखा हो या आप लॉन्ग हो। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइए इस वीडियो में सीखते हैं Trigger Price और STOPLOSS किस तरह लगाना है जब आपने शॉर्ट पोजीशन ले रखी हो तो। वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक पूरा देखें, तभी आपके समझ में आएगा। हमेशा की तरह हमें सबसे पहले Trigger Price को सेट करना है और उसके बाद STOPLOSS लिमिट प्राइस को सेट करना है। शॉर्ट पोजीशन में हमें Trigger Price को बाइंग प्राइस से ऊपर रखना होता है और लिमिट प्राइस को उससे भी कुछ रुपए ऊपर सेट करना होता है। एग्जाम्पल के लिए सपोज करते हैं मैंने किसी स्टॉक को 500 पे शॉर्ट करा है और हमें 10 रुपये का STOPLOSS लेना है, तो हमें सबसे पहले Trigger Price को 509 या 510 पे सेट कर देना है और लिमिट प्राइस में दो रुपये का बफर लेकर 511 या 512 पे सेट कर देना है। और अब हमारा STOPLOSS और Trigger Price दोनों ही सेट हो चुका है और हमारा ऑर्डर 509 पे एक्टिव हो जाएगा और 509 से 512 के बीच में जिस भी प्राइस पे सेलर मिलेगा हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो इस तरह से हमें STOPLOSS और Trigger Price सेट करना होता है शॉर्ट पोजीशन में। वीडियो अच्छा लगे तो LIKE SHARE and SUBSCRIBE जरूर।